दोस्तों, यदि हड्डियों से कट कट की आवाज़ आती है, चलने फिरने में तकलीफ होती है और साथ ही साथ जोड़ों में बहुत ज़्यादा दर्द है, गठिया या अर्थराइटिस की परेशानी है, दोस्तों आज आपके लिए एक ऐसी रेमेडी लेकर आई हूँ जिसके सेवन से आप देखेंगे कुछ ही दिनों में आपका पुराना से पुराना, चाहे घुटनों का दर्द हो चाहे कमर का दर्द हो, बिल्कुल ही गायब हो जाएगा। और इस रेमेडी के लिए दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर मैंने लिया है लोटस सीड। लोटस सीड जिसे कि मखाना भी कहते हैं, किसी भी ग्रोसरी शॉप में आपको बहुत आसानी से मिल जाएगा। हमारी सेहत के साथ ही साथ हमारी खूबसूरती में भी चार चांद लगाता है मखाने का सेवन। हमारी थकावट को मिटाता है, कोलेस्ट्रॉल को कम करता है। जो हार्ट पेशेंट हैं उन्हें भी मखाने का सेवन जरूर करना चाहिए। किसी ना किसी रूप में आप जरूर लें, चाहे तो ड्राई रोस्ट करके लें, चाहे तो दूध में डाल कर लें, किसी ना किसी रूप में नाश्ते के रूप में ज़रूर लें। जो डायबिटिक पेशेंट है उन्हें भी ज़रूर खाना चाहिए। ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करता है। इसमें भरपूर मात्रा में कैल्शियम होता है, कैल्शियम मैग्नीशियम होता है जो कि हमारी हड्डियों के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। कैल्शियम होने के कारण यह हमें जॉइंट पेन से आराम दिलाता है। दूसरी चीज़ दोस्तों जो कि मैं यहाँ पर ले रही हूँ, सूखा नारियल। ताज़ा नारियल भी ले सकते हैं, परंतु दोस्तों ताज़ा नारियल रोज़ रोज़ हमारे घर पर नहीं रहता है। सूखा नारियल एक बार ले आते हैं तो चलता है, ख़राब नहीं होता है। तो सूखा नारियल ज़्यादातर सभी के घर पर होता है। यहाँ पर सूखे नारियल की दो तीन स्लाइस लेना है, ज़्यादा नहीं लेना है, रोज़ लेना है दोस्तों। आप लेकर तो देखें, सूखा नारियल भी हमारी मेमोरी को शार्प करता है, हमारे शरीर में ताकत देता है, खून की कमी को दूर करता है, हमें एनीमिक होने से बचाता है सूखे नारियल का सेवन। तो बहुत से लोगों को एकदम सूखा नारियल पसंद नहीं आता है, वे चाहें तो इस नारियल को तीन चार टुकड़े कर लें, जैसे मैंने पतली स्लाइस करके दिखाया है, और इन स्लाइस को रात भर पानी में भिगा दें। रात भर पानी में भिगा रहेगा ना तो सॉफ्ट हो जाएगा, नरम पड़ जाएगा। सुबह उठकर आप इन नारियल को खा सकते हैं। किसी ना किसी रूप में नारियल का प्रयोग आपको जरूर करना है। गठिया, अर्थराइटिस, हड्डियों के दर्द के लिए ये बहुत फायदेमंद है। दोस्तों एक उम्र के साथ यदि जोड़ों का दर्द हो तो, तो हम कह सकते हैं चलो उम्र हो गई, परंतु आजकल बहुत कम उम्र में ही जोड़ों में दर्द की, चाहे गर्दन के दर्द की समस्या हो चाहे कमर दर्द की समस्या हो, ये देखी जा रही है। इसका बहुत कुछ कारण है हमारे शरीर में कैल्शियम की कमी। तो इस तरीके से आप अपने शरीर में कैल्शियम के स्तर को तेज़ी से सुधार सकते हैं, कैल्शियम के स्तर को तेज़ी से बढ़ा सकते हैं। तो मैंने इस नारियल के टुकड़ों को पानी में भिगा दिया है, रात भर ऐसे ही रहने दें। सुबह देखेंगे ना ऐसे फूल जाएंगे ये, आपको चबाने में अच्छा लगेगा। आप चाहें तो सूखा नारियल भी चबाकर खा सकते हैं। दूसरी चीज़ जो कि आपके शरीर को ताकत देगा, फुर्ती देगा दोस्तों, वो है छुहारा।
जो खजूर होता है ना दोस्तों, खजूर का सूखा रूप होता है छुहारा, ये भी हमें हड्डियों के दर्द से बहुत आराम दिलाता है। बहुत ज़्यादा मात्रा में इसमें आयरन होता है, हमारे शरीर को मजबूत बनाता है। यदि दूध और छुहारे का सेवन करते हैं ना दोस्तों तो कमज़ोरी को दूर करता है ये, और साथ ही साथ दोस्तों हमारे आँखों की रोशनी के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। खजूर में भरपूर मात्रा में विटामिन होता है, कैल्शियम, मैग्नीशियम, आयरन पाया जाता है। और बच्चों को भी छुहारा जो है, छुहारे का दूध जरूर देना चाहिए दोस्तों। इससे मांसपेशियों का निर्माण होता है, हड्डियां मजबूत होती हैं और खासकर यह कैल्शियम का बहुत अच्छा स्रोत है। हड्डियों की मजबूती के साथ ही साथ हमारे दांतों को भी मजबूत बनाता है छुहारे का सेवन है। और इसे लेने से दोस्तों हमारी स्किन में बहुत अच्छी चमक आती है, हमारे आंखों की रोशनी को बढ़ाता है। जिन्हें चश्मा लगा है उन्हें भी खजूर का सेवन जरूर करना चाहिए। दो से तीन खजूर को आप खा सकते हैं। ये देखिए मैं इस तरह से इसे काटती जा रही हूँ। इसके अंदर जो गुठली होती है ना दोस्तों, गुठली को अलग हटा दें और लंबी लंबी स्लाइस कर लें। आप चाहें तो छोटे टुकड़ों में काट लें, आप चाहें तो दूध में पकाकर भी खा सकते हैं। एक गिलास दूध में दो छुहारे को बारीक काट कर उबाल लें और फिर आप उस दूध को पीते जाएं, छुहारे को खाते जाएं। या फिर आप कोई ऐसे ही खा सकते हैं, तो मीठा होता है तो हमारे लंग्स भी मजबूत होते हैं दोस्तों, लंग्स के लिए बहुत अच्छा है। और साथ ही साथ दोस्तों छुहारा खाने से हमें कब्ज़ नहीं होती, कॉन्स्टिपेशन को दूर करता है और कॉन्स्टिपेशन नहीं रहता तो बवासीर की परेशानी भी दूर होती है। ये इतना ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है दोस्तों। तो आप यहाँ पर खजूर का या फिर छुहारे का भी सेवन कर सकते हैं। तो ये आपके हड्डियों के लिए, हड्डियों की मजबूती के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। इस तरह से आप खाने पीने का ध्यान रखेंगे ना दोस्तों तो उम्र के प्रभाव को तेज़ी से कम कर सकते हैं, जोड़ों के दर्द को तेज़ी से कम कर सकते हैं। अगली चीज़ दोस्तों जो कि है चना। चना भी डायबिटिक पेशेंट को भी चना ज़रूर खाना चाहिए दोस्तों, डायबिटीज़ वाले लोग के लिए बहुत अच्छा है। जो लोग वज़न को कम करना चाहते हैं रोज़ एक मुट्ठी चना ज़रूर खाना चाहिए। कभी भी खाएं, सुबह खाएं, शाम को नाश्ते के समय भी आप खा सकते हैं। चना खाने से दोस्तों हड्डियां मजबूत होती हैं और साथ ही साथ दोस्तों इसमें भी भरपूर मात्रा में पोषक तत्व होते हैं जो कि हमें हड्डियों के दर्द से आराम पहुंचाते हैं। जिन्हें चश्मा लगा है दोस्तों उन्हें भी ज़रूर खाना चाहिए, आंखों की रोशनी तेज होती है। और इस तरह से मखाना, चना, सूखा नारियल, छुहारा, इन्हें अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करें दोस्तों। ये सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि आपके शरीर में ताकत देंगी, फुर्ती देंगी और तेज़ी से कैल्शियम के स्तर को बढ़ाएंगी। यहाँ पर मैंने दोस्तों नारियल जो पानी में भिगाया था, आप देख सकते हैं पानी में अच्छी तरह से फूल गया है। आप इसे भी चबा चबा कर खा सकते हैं। या एक तरीका और बताती हूँ कि सारी चीज़ों को एक साथ कैसे खाएं। तो सारी चीज़ों के लिए जैसे मखाना है, थोड़ा सा मखाने को हमें रोस्ट करना पड़ता है, भूनना पड़ता है, तब ये थोड़ा क्रिस्पी होता है। यहाँ पर मैंने थोड़ी सी करी लीव्स ली है, ये देखिए मीठे नीम की जो पत्तियाँ हैं, कढ़ी पत्ता बोलते हैं, इसे भी अपने डाइट में ज़रूर शामिल करें। पोषक तत्वों का भंडार है करी लीव्स। तो करी लीव्स ली है दोस्तों। और अब आपको क्या करना, मखाने को थोड़ा भून लेना है।
अगर वज़न कम करना चाहते हैं तो घी की क्वांटिटी बहुत कम लें। बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप एक बड़ा चम्मच घी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ घी केवल आधा छोटा चम्मच घी डाला है, मखाने डाले हैं और कम से कम पाँच से सात मिनट तक मखाने को भून लेना है। तो मखाना थोड़ा भून जाता ना पाँच सात मिनट में स्लो फ्लेम पर, तो ये थोड़ा क्रिस्पी हो जाता तो आपको खाने में मज़ा आएगा। आप चाहे तो मखाने को दूध में डालकर खा सकते हैं। बहुत से लोग तो मखाने को ग्राइंडिंग जार में डालकर ग्राइंड करके इसका पाउडर बनाते हैं और इस पाउडर को दूध में डालकर भी लेते हैं या मेरे जैसे इस तरह से भून कर भी खा सकते हैं। तो ये देखिए मखाने का रंग बदल चुका है और इसमें अब मैं थोड़े से छुहारे भी डाल दे रही हूँ। अगर आप डालना चाहें, नहीं तो ना डालें। करी लीव्स मैंने बाद में डाला है दोस्तों, पहले डाल देती हूँ तो बहुत ज़्यादा जल जाती, मखाने को भूनने में ज़्यादा वक्त लगता है। भुना हुआ, फूटा हुआ छिलके वाला चना लेना है, छिलके सहित चना ज़्यादा पौष्टिक होता है। थोड़ा सा नमक डाल दें, थोड़ा सा चाट मसाला डाल दें, आप चाहें तो मैगी मसाला डाल सकते हैं और थोड़ा इसे अच्छी तरह से भून लें। चना भुना हुआ रहता है इसलिए चने को भी मैंने सबसे आखिरी में डाला है। तो सारी चीज़ें बढ़िया भून चुकी हैं और इसे आप बनाकर एक डब्बे में स्टोर कर लें ताकि रोज़ आप एक कटोरी इसे खाएं। आप देखेंगे आपके शरीर में कैल्शियम का स्तर तेज़ी से बढ़ेगा, हड्डियां मजबूत होंगी, जॉइंट पेन से आपको आराम मिलेगा। इसके अलावा सुबह के नाश्ते में आप तीन चार नारियल की स्लाइस ले लें। मैंने वैसे मखाने के साथ भी नारियल डाला है, आप ऐसे भी भीगे हुए नारियल ले लें, एक कप दूध ले लें, छुहारा ले लें दो तीन और एक कप दूध ले सकते हैं। मतलब जो तरीका आपको ज़्यादा अच्छा लगे या चेंज करके लेते रहें। और ये हमारा मखाना, कढ़ी पत्ता, नारियल, छुहारा, जो हमने सारी चीज़ें चना भुना हुआ डाला है, ये तैयार है, इसे ज़रूर ले दोस्तों। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, Shikha's Kitchen चैनल को सब्सक्राइब।